आज के video में इस स्टार्टर का कनेक्शन हम करने वाले Float Switch के साथ। तो इसका कनेक्शन किस तरह से करते हैं तो इसके बारे में पूरा बताऊंगा और ये काम किस तरह से करता है तो इसके बारे में जानने वाले। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो यहाँ पे है Float Switch, तो यहाँ पे आप देख सकते हो उसके अंदर से यहाँ पे तीन वायर बाहर आया है। तो इसमें से कॉमन वायर कौन सा है उसे ढूंढ लेंगे हम और ढूंढने के बाद फिर बताऊंगा कि आगे क्या करना है। तो यहाँ पे मल्टीमीटर है और मल्टीमीटर को हम सेट करेंगे यहाँ पे कंटिन्यूटी पे। तो इसको यहाँ पे सेट कर लेते हैं। तो आपको यहाँ पे सेट कर लेना है इसको कंटिन्यूटी पे। तो सबसे पहले यहाँ पे मल्टीमीटर की कंटिन्यूटी चेक करते हैं। तो इन दोनों को एक करेंगे तो यहाँ पे कंटिन्यूटी बता रहा है, तो हमारा यहाँ पे सही है। उसके बाद यहाँ पे जो हमारा Float Switch है उसमें से यहाँ पे तीन वायर बाहर आ चुका है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो। तो सबसे पहले हमें इसमें से जो कॉमन वायर है उसे ढूंढना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक वायर को छोड़ देंगे इसको और उसके बाद जो ब्लू वायर और ब्लैक वायर इन दोनों की यहाँ पे कंटिन्यूटी लेंगे। तो यहाँ पे Float Switch अभी नीचे है, तो नीचे रहने के बाद भी यहाँ पे इसकी कंटिन्यूटी आनी चाहिए। तो यहाँ पे चेक कर लेते हैं। तो इस तरह से लगाएंगे दोनों वायर को। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी यहाँ पे कंटिन्यूटी बता रहा है, तो ये सही है। अभी ये नीचे है, यहाँ पे नॉर्मली क्लोज है नीचे रहने के बाद। उसके बाद रेड वाला और ब्लैक वाला वायर चेक करेंगे। तो यहाँ पे चेक करने के बाद हमें यहाँ पे ये कंटिन्यूटी नहीं बताएगा क्योंकि अभी ये नीचे है, तो अभी ये नॉर्मली ओपन है। तो इसे हम यहाँ पे ऊपर कर लेंगे तो यहाँ पे नॉर्मली क्लोज हो जाएगा। तो इसे यहाँ पे ऊपर उठा लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमें यहाँ पे कंटिन्यूटी बता रहा है, ये अभी नॉर्मली क्लोज है, तो ऊपर आने के बाद हमारी मोटर बंद हो जाएगी। इसके बाद बात करते हैं ब्लू वायर और ब्लैक वायर के बारे में। जब हमने इसके साथ इसकी कंटिन्यूटी ली थी तब ये नीचे था, तब ये नॉर्मली क्लोज था, तो भी ये नीचे रहेगा तो मोटर को चालू नहीं कर पाएगा, तो इसीलिए हम इस ब्लू वायर को छोड़ देंगे। रेड वायर और ब्लैक वायर का कनेक्शन करेंगे हम मोटर के साथ, क्योंकि जब ये ऊपर आता है तो ये नॉर्मली क्लोज हो जाता है और मोटर हमारी बंद हो जाएगी, और इसे हम नीचे करेंगे तो हमारी मोटर यहाँ पे चालू हो जाएगी। तो इस तरह से ये काम करता है। इसके बाद कनेक्शन करेंगे स्टार्टर में Float Switch का। तो इस तरह से एक छोटा वायर लेना है और जो हमारा Float Switch का वायर है ब्लैक वाला, तो इन दोनों वायर को एक साथ करेंगे। उसके बाद इस वायर को हम लगाएंगे सबसे आखिर में। तो पहले इसके अंदर से यहाँ से लेते हैं और उसे हम लगाएंगे सबसे आखिर में, क्योंकि इसके ऊपर जो ब्लैक वायर है वो कॉमन का वायर है, तो हम इसको यहाँ पे जोड़ देंगे और इसके स्क्रू को अच्छी तरह से टाइट कर देंगे हम। इसके बाद इस वायर का कनेक्शन करेंगे उसके बाजू वाले टर्मिनल में। तो यहाँ पे इस वायर को लगा देते हैं। तो इस तरह से आपको यहाँ पे लिंक करना है।
स्क्रू को अच्छी तरह से टाइट कर लेना है। तो यहाँ पे हो गया। उसके बाद जो वायर बची हमारे रेड वाली फ्लोट स्विच की, तो उसको यहाँ पे लगाना है। तो यहाँ पे इसको लगा देते हैं। तो यहाँ पे हमने कनेक्शन कर लिया है। उसके बाद इसे बंद कर देंगे और बंद करने के बाद इस स्टार्टर को हम लेके चलेंगे जहाँ पे हमारे मोटर लगी है। तो यहाँ पे देखिए ये मोटर का वायर है, टंकी में से आया हुआ वायर है और इसको हमने यहाँ पे स्टार्टर के साथ जोड़ दिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो। तो यहाँ पे इसको ओपन करके भी दिखाता हूँ आपको यहाँ पे। तो यहाँ पे आर, ये वाई और ये बी, तो यहाँ पे हमने तीनों वायर को जोड़ दिया मोटर के। उसके बाद ये फेज का वायर है और ये न्यूट्रल का वायर है और यहाँ पे ये टॉप है, तो इसे हम मेन सप्लाई में लगा देते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे मेन सप्लाई, तो यहाँ पे इसको लगा दिया हमने और लगाने के बाद इस स्विच को ऑन कर देंगे हम। तो यहाँ से ये वायर हमारे मोटर के फेज न्यूट्रल को गया है, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो इसे बंद कर देते हैं। बंद करने के बाद इसका सप्लाई भी हम चालू करने वाले हैं। तो यहाँ पे हमने फ्लोट स्विच को यहाँ पे खिड़की में रखा है और यहाँ पे हमने स्टार्टर को ऑन किया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो। तो यहाँ पे अभी चारों भी लाइट लगा है, तो इसका मतलब है हमारे दोनों भी टैंक यहाँ पे फुल हो चुकी है। तो इसका ये मतलब है यहाँ पे। तो उसके बाद हम बाहर जाएंगे और बाहर जाके आपको स्टार्टर को भी ज़रा बाहर लेके जाएंगे और बाहर लेके जाने के बाद आपको दिखाएंगे कि ये किस तरह से काम करता है। तो यहाँ पे हमने फ्लोट स्विच को ऊपर रखा है अभी। तो यहाँ पे टंकी है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो। और इस टंकी में से इस वायर को, ये वायर हमारा यहाँ से अंदर गया हुआ है और उसे हमने मोटर के साथ जोड़ा हुआ है, आर वाई बी का जो वायर है हमारा मोटर का। तो यहाँ पे आप देख सकते हो। और यहाँ पे टंकी है। उसके बाद यहाँ पे स्टार्टर रखा है हमने खिड़की में। तो उसके बाद क्या करते हैं, मैं लेता हूँ यहाँ पे फ्लोट स्विच को और अभी ये ऊपर है तो मैं इसको यहाँ पे नीचे कर दूंगा और नीचे करने के बाद हमारी मोटर यहाँ पे चालू हो जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे पानी भी आ रहा है, ऊपर करूँगा तो ये बंद हो जाएगा। तो यहाँ पे आप स्टार्टर में भी ध्यान दो, यहाँ पे पंप हमारा ऑन है तो मैंने इसको नीचे कर दिया है। यहाँ पे अभी पानी भी आ रहा है हमारा। तो इस तरह से काम करता है, बहुत अच्छा ये इंस्ट्रूमेंट है। तो देखिए ऊपर कर दिया तो ये बंद हो गया। तो नीचे कर दूंगा तो मोटर वापस से चालू हो जाएगा। तो यहाँ पे पंप ऑन है। उसके बाद यहाँ पे चेक करो तो यहाँ पे छः एम्पियर करंट ले रहा है मोटर हमारा और यहाँ पे वोल्टेज दो सौ बयालीस है। तो यहाँ पे डिजिटल मल्टीमीटर में हमें शो करके बता रहा है। तो इस तरह से स्टार्टर भी बहुत अच्छे क्वालिटी का है, तो आपको परचेस करने का रहेगा तो बोल दो, इसका लिंक दे दूंगा। तो अभी फ्लोट स्विच ऊपर है इसलिए बंद है, इसको नीचे कर दूंगा।
इस तरह से हो रहा है यहाँ
तो यहाँ पे देखिए मोटर हमारा चालू हो गया है, ऊपर कर दिया, बंद हो गया,
पे। यहाँ पे काम करता है। ओके, चालू हो गया।
वापस से चालू हो गया। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर भी करना ताकि उनको भी कुछ नया सीखने को मिले और कुछ लोगों को इसका फ़ायदा भी हो जाए।
बंद और दूसरे पंप को भरते भरते चालू रहेगा।
तो आज के लिए इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।